तो दोस्तों, तो आज हम बात करने वाले what is callback in JavaScript. तो ये हमारी इंटरव्यू क्वेश्चन नंबर 24 है, जो कि हम इससे पहले ऑलरेडी ट्वेंटी थर्ड वीडियो डाल चुके हैं JavaScript इंटरव्यू क्वेश्चंस की, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो कि अक्सर इंटरव्यू में पूछे जाते हैं JavaScript क्वेश्चंस। तो दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैं आपको बताऊंगा, आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। उसके बराबर में एक बेल का आइकन होता है, उसको प्रेस कर दीजिएगा। उसको प्रेस करने से होता क्या है, हमारी जो अपलोड वीडियो होती है, जैसे हम वीडियो अपलोड करते हैं तो आपको मैनुअल सर्च नहीं करना पड़ता, आपको ऑटोमेटिकली उसकी नोटिफिकेशन पहुंच जाती है, तो कोई भी वीडियो मिस नहीं होगी। तो हम स्टार्ट करते हैं। तो आज हम क्या सीखने वाले हैं, सिंपली callback क्या होता है, क्या सीखने वाले हैं, callback क्या होता है। तो callback क्या होता है, इस मैं आपको पहले समझा देता हूँ callback होता क्या है। तो एक callback function is a function passed into another function as an argument. तो क्या होता है, एक function जिसको हम दूसरे function में एज एन argument use कर सकें, तो उसी को कहा जाता है callback function. दूसरी कंडीशन होती है callback function can run after another function has finished. जब तक हमारा कोई एक function फिनिश नहीं होता है पहले वाला function, तब तक दूसरा function कॉल नहीं होना चाहिए, तो उसी को बोलते हैं हम callback function. तो हम सिंपली इसको मैं एग्जांपल देता हूँ पहले आपको। सपोज करो मैंने यहाँ पे क्या किया, मैंने एक कॉन्स्ट ले लिया और यहाँ पे लिख दिया मैंने फर्स्ट function, फर्स्ट function मैं यहाँ पे ये सिक्स यूज़ कर रहा हूँ, एरो function यूज़ कर रहा हूँ। ओके, अब यहाँ पर सिंपली मैंने क्या किया, यहाँ पर कंसोल कर दिया मैंने, कंसोल डॉट लॉग। ओके, और यहाँ पे मैंने लिख दिया, मैंने यहाँ बैकटिक यूज कर लिया है। बैकटिक आपको अगर नहीं पता तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं, मैं इसकी वीडियो बना के आपको प्रोवाइड करा दूंगा बैकटिक कैसे यूज करते हैं, इसका यूज़ क्या होता है। तो this is first function. Okay, ये हमारा पहला function हो गया और इसको हम कॉपी कर लेते हैं यहाँ पर, ये हमारा दूसरा function हो गया, this is second function. अब मैं क्या करूंगा, मेरे पास दो function है, अब मैं क्या करूंगा, दोनों को कॉल करा दूंगा यहाँ पर, first function then second function. मैंने दोनों function कॉल कराया, मैंने सेव किया यहाँ पे। अब सिंपली मेरे को क्या आउटपुट मिलता है यहाँ पे, this is first function, this is second function. मैं इसको और छोटा करता हूँ ताकि आपको प्रॉपर दिख सके। मैं सेव करता हूँ, देखिए पहले क्या हुआ, हमारा पहले वाला function कॉल हुआ, फिर सेकंड टाइम में दूसरा वाला function कॉल हुआ। तो ये तो सिंपल ही है। और अगर मान लो हमें पहले वाले function को आने सर्वर से आ रहा हो और सर्वर से आने में इसको कुछ समय लग जाए, तो क्या होगा उस केस में। अब देखिए मैं यहाँ पे सपोज सपोज करो सेट टाइम आउट यूज़ कर लेता हूँ। सेट टाइम आउट मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। ओके, मैंने यहाँ पे क्या करा, सेट टाइम आउट में कुछ समय टाइम लगा दिया, यहाँ पे कुछ भी टाइम फिक्स कर दिया यहाँ पे एक। अब मैं इसको सेव करता हूँ, देखने क्या होगा। अभी फर्स्ट फंक्शन और सेकंड फंक्शन को कॉल हो रहा है, पहले फर्स्ट कॉल होता है फिर सेकंड कॉल होता है। अब मैं इसको सेव करता हूँ, अभी क्या हुआ देखो, अभी देखो क्या हुआ। सबसे पहले सेकंड फंक्शन कॉल हो गया और फिर कुछ अगर फर्स्ट वाले फंक्शन को आने में कुछ समय लग गया तो उससे पहले ही सेकंड फंक्शन कॉल हो चुका है। बल्कि ये नहीं होना चाहिए, हमें क्या चाहिए, जब तक पहले वाला फंक्शन कॉल नहीं हो जाता तब तक दूसरे वाला फंक्शन को कॉल नहीं होना चाहिए। तो उसके लिए ही हम यूज करते हैं callback function. अब callback function को यूज कैसे करते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर मैं इसको रिमूव करता हूँ यहाँ से। अब मैंने यहाँ पर सिंपल लिखा माय नेम इज, मैं यहाँ पे कोई वैल्यू यूज करता हूँ नेम, और यहाँ पे पैरामीटर पास कर देता हूँ नेम नाम से। यहाँ पे मैंने पास कर दिया रोहित। अब देखिए मैंने यहाँ पे क्या किया, देखो माय नेम इज रोहित, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने किया क्या, सिंपली फर्स्ट फंक्शन बनाया और उसको मैंने यहाँ पे कॉल कर दिया और इसके अंदर एक पैरामीटर पास किया है, ठीक है। यहाँ पे मुझे कोई वैल्यू पास करनी पड़ेगी, रोहित वैल्यू पास कर दी मैंने, पास यहाँ पे पास किया, नेम नाम से पैरामीटर पास किया है और इसी को मैंने अपने कंसोल में यहाँ पर यूज कर लिया है नेम। तो सिंपली ये यहाँ से वैल्यू उठ के यहाँ पर आ गई और यहाँ से हमने इसके अंदर यूज कर लिया है इसको रोहित को, ठीक है। ये इतना सिंपल है। अब हमें दूसरे फंक्शन को जस्ट इसके बाद कॉल करना है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, उसके लिए हम यहाँ पे दूसरा पैरामीटर या कोई भी यहाँ पे एक पैरामीटर ले सकते हैं कॉल बैक नाम से, या कॉल बैक नहीं, आप यहाँ पे उसके लिए ना आपको फंक्शन का नाम देना होगा। फंक्शन को कॉपी करो यहाँ पर ऐसे करके जस्ट पेस्ट कर दो। अब सेव करोगे, अब ये कॉल कैसे होगा, अभी कॉल नहीं हुआ है, मैंने सिर्फ यहाँ पे इसको पास किया है। अब इसको आपको यहाँ भी पास करना होगा as a parameter call back, ठीक है। आपने यहाँ पास कर दिया, अब इसको यहाँ पर आपको पास करना होगा इसके बाद कॉल बैक, और यहाँ पर एज ए फंक्शन ऐसे आपको डिफाइन करना पड़ेगा स्टेप से, आप उसको सेव कर सकते हो। अब देखिए my name is Rohit second function, तो यहाँ पे लिख सकते हैं हम this is call back function. मैं इसको सेव करता हूँ, देखिए सिंपली पहले कॉल हुआ माय नेम इज रोहित, फिर कॉल हुआ this is call back function. कैसे कॉल हुआ, अभी क्या होगा, आप कितने ही टाइम लग जाए इसको आने में, इसको आने में कितना ही टाइम लग जाए, हमने इसके जस्ट बाद इसको कॉल करा दिया है। अब कैसे यूज़ किया देखो मैं आपको फिर से समझाता हूँ, फिर स्टार्ट फिर से स्टार्टिंग में मैंने आपको दो चीज़ बताई थी। एक ए फंक्शन, a callback function is a function passed into another another function as an argument. जब भी कोई हम फंक्शन यूज़ करते हैं, कोई भी फंक्शन, ये वाला फंक्शन हमने दूसरे फंक्शन में इस फंक्शन के अंदर कॉल कराया है एज एन आर्ग्यूमेंट, तो ये कंडीशन ट्रू हो गई हमारी। दूसरी कंडीशन क्या थी, a callback function can run after another function has finished.
जैसे ही हमारा पहले वाला function फिनिश्ड होता है उसके बाद जस्ट बाद हमारा दूसरे वाला function कॉल हो जाना चाहिए, जो कि हमने इसको ऐसे यहाँ पे कॉल कर लिया है। कैसे कॉल किया है, जैसे हमारा पहले function चल रहा था तो हमने उसमें क्या किया, जैसे हमने पहला function यहाँ पे कॉल कराया उसके अंदर एक argument यहाँ पे एक दूसरा function यहाँ पे कॉल करा दिया और उसको यहाँ पे एज एन argument accept कर लिया, यहाँ पर यहाँ पास कर दिया है और यहाँ पर हमने इसको डिफाइन कर दिया है। बट यहाँ पे आपको याद रखना है कि आपको एज ए यहाँ पे पैरेंथेसिस भी कॉल कराने हैं, जैसे हम function कॉल कराते हैं वैसे ही कॉल कराना है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर आपको जैसे function कॉल कराते हैं वैसे नहीं कराना है, यहाँ पर सिर्फ आपको function का नाम पास करना है और यहाँ से आपको उसका कोई भी कोई भी नाम ले लो आप, वो आपको यहाँ पे पास कर सकते हो। और सेम नाम से आपको जो भी नाम आपने यहाँ पे रखा है उस नाम से यहाँ पर आपको कॉल करा सकते हो सेकंड function को पैरेंथेसिस के साथ। तो I hope आपको समझ आ गया हो callback function क्या होता है। कॉल बैक बस यही function इतना ही होता है, इसमें इससे ज़्यादा कुछ नहीं होता कॉल बैक के अंदर। तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड के साथ। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.